नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। तो दोस्तों, जब से ये सुनने में आया है कि चाइना ने एलएसी के बॉर्डर के बहुत ही करीब में एक कुछ Bombers को तैनात कर दिया गया है, तब से ये सवाल भारत में बहुत हद तक उठने लगे हैं कि भारत कोई बॉम्बर को यूज़ क्यों नहीं करता, भारत कैसे काउंटर करेगा चाइनीज़ Bombers को, क्या भारत का फ्यूचर में कोई प्लान है बॉम्बर लेने का, क्या भारत को कोई ज़रूरत है भी बॉम्बर लेने की। तो इन सारे सवालों पे बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में, बने रहेगा वीडियो के लास्ट तक। तो सबसे पहले दोस्तों मैं छोटा सा एक ब्रीफ कर देता हूं कि बॉम्बर होता क्या है, इन्हें क्यों इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों हवा में उड़ने वाले बहुत तरह के एयरक्राफ्ट अलग अलग रोल के लिए काम करते हैं। बहुत अलग तरह के फाइटर जेट होते हैं, उन फाइटर जेट्स में भी अलग अलग कैटेगरी होती है, अलग अलग उनके मिशंस होते हैं। इसी तरह से एक कैटेगरी एयरक्राफ्ट की होती है Bombers की। इनका काम क्या होता है, तो जैसा कि नाम से ही क्लियर है, बॉम्बर का मतलब होता है कि एक ऐसा एयरक्राफ्ट जिसका काम कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बमबारी करना उसका काम है। ऐसे एयरक्राफ्ट को हम बॉम्बर कहते हैं। तो बमबारी तो हम और भी एयरक्राफ्ट से कर सकते हैं, हम अपने फाइटर जेट से भी बमबारी कर सकते हैं, तो फिर इन्हें ही बॉम्बर क्यों कहा जाता है? ऐसा इसलिए है क्योंकि इन Bombers की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है किसी भी जगह पे बम्बार्डिंग करने की। कितनी ज़्यादा होती है तो आप ये समझो कि अगर किसी एरिया में बम्बार्डिंग आपको करनी है और उसमें आप एक बॉम्बर का इस्तेमाल करते हो और अगर आपके पास बॉम्बर नहीं है और आपको उस एरिया में उतने ही बॉम्ब गिराने हैं जितने कि आप एक बॉम्बर के थ्रू गिरा सकते हो, तो आपको उसके लिए 15 से 20 फाइटर जेट्स की ज़रूरत पड़ेगी, तब जाके आप उस एरिया में उतने बॉम्ब्स गिरा पाओगे जितना कि एक बॉम्बर अकेले बॉम्ब गिरा सकता है। तो ये बेसिकली डिफरेंस होता है, इसलिए Bombers का काम हम कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ बम्बार्डिंग करना होता है। तो अब बात कर लेते हैं कि इनका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है। तो दोस्तों आप खुद सोचो कि अगर आप सिर्फ किसी देश से लड़ाई कर रहे हो, उसकी मिलिट्री से लड़ाई कर रहे हो, तो आपके पास इतने सारे फाइटर जेट्स होते हैं जिनके थ्रू आप आसानी से उनकी मिलिट्री को हरा सकते हो उनके ऊपर बॉम्बिंग करके। तो फिर इस बॉम्बर की एक्स्ट्रा क्यों ज़रूरत पड़ती है? तो ये जो Bombers होते हैं दोस्तों, ये बेसिकली ज़रूरत में आए थे जो world war one, world war two हुई थी उस समय के हिसाब से, क्योंकि उस समय क्या हुआ था कि कोई नियम नहीं था वॉर का, किसी भी तरीके से आप लड़ सकते थे। तो उस समय अगर किसी देश को दूसरे देश को हराना होता था और वो आर्मी के बल पे नहीं जीत हासिल कर पाते थे, तो वो इन Bombers के थ्रू उस देश के, यानी कि उस दुश्मन देश के जो सिविलियन टेरिटरी होती है जहाँ पे आम नागरिक रहते हैं, उन एरियाज पे बम्बार्डिंग कर देते थे। और जब आम नागरिकों का नुकसान लाखों की संख्या में होने लगता था तो फिर वो देश कहीं ना कहीं घुटने टेक देता था। तो ये बेसिकली काम था Bombers का। लेकिन वर्ल्ड वॉर टू में जो इतने सारे नुकसान हुए हैं उसको देखते हुए बाद में 1977 में एक जिनेवा कन्वेंशन बना जिसके थ्रू दुनिया की सारी कंट्रीज़ को ये कहा गया कि अब कभी भी कोई कंट्री एक दूसरे के साथ वॉर में जाती है तो वो किसी भी सिविलियन एरिया पे अटैक नहीं करेगी, वो सिर्फ मिलिट्री और मिलिट्री के ही बीच में लड़ाई बनी रहेगी। लेकिन ये कन्वेंशन कौन कितना मानता है ये तो उसके ऊपर ही बहुत हद तक डिपेंड करता है, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है। खैर, अब बात कर लेते हैं कि करंट में Bombers को कौन यूज़ करता है। तो करंट में दोस्तों दुनिया की तीन ही कंट्रीज़ हैं जो Bombers रखे हुई हैं, जिसमें कि एक्टिव रूप से अगर कहा जाए तो अमेरिका और रशिया के पास काफ़ी एडवांस Bombers हैं और अमेरिका के पास तो काफ़ी ज़्यादा ही एडवांस Bombers हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। पर यहाँ पे अगर रशिया चाइना की बात कर लेते हैं तो रशिया और चाइना इन दोनों के पास जो Bombers हैं वो एक तरीके से आप कह सकते हो कन्वेंशनल Bombers हैं, यानी कि वो एक ऐसे एयरक्राफ्ट हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा लेस मैन्यूवरेबल होते हैं, इतने मैन्यूवरेबल होते हैं जितना कि आप समझ लो कोई एवैक सिस्टम होता है या फिर कोई एयर रिफ्यूलर टैंकर होता है। तो ये एयरक्राफ्ट बहुत ही कम मैन्यूवरेबल होते हैं। तो ये एयरक्राफ्ट के थ्रू रशिया या चाइना कौन सी कंट्रीज पे अटैक कर सकता है? तो इस एयरक्राफ्ट के थ्रू रशिया या चाइना ये दोनों ही देश दोस्तों सिर्फ उन्हीं कंट्रीज को Bombers के थ्रू टारगेट कर सकते हैं जिनका एयर डिफेंस सिस्टम या जिनकी मिलिट्री उतनी मॉडर्न उतनी कैपेबल नहीं है, सिर्फ उन्हीं देशों को टारगेट किया जा सकता है। जैसे कि आप देखो इसका प्रयोग किया जाता है सीरिया में, लीबिया में, लेबनान में, तो इस तरह की कंट्रीज पे आप इसका उपयोग कर सकते हो। अगर आप चाहो कि आप इंडिया पे उपयोग कर लो या इवन चाइना पे उपयोग कर लो या रशिया पे या फ्रांस पे या यूके पे, अमेरिका पे, तो आप इस तरह के Bombers जो कि रशिया और चाइना के पास हैं उनके बॉम्बर से आप इन देशों पे अटैक इम्पॉसिबल है कर पाना। क्यों इम्पॉसिबल है उसका रीज़न ये है जो मैंने बताया कि ये लेस मैन्यूवरेबल होते हैं और आज के समय में मॉडर्न डे की टेक्नोलॉजी जो रडार्स की है, जो एयर डिफेंस सिस्टम की है, वो इन Bombers को बहुत दूर से ही मार के गिरा सकती है। तो ये Bombers कभी अपने टारगेट तक पहुंच ही नहीं पाएंगे किसी कंट्री के एयर स्पेस में घुसने के लिए, क्योंकि बॉर्डर्स पे ही ऐसे ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम मिलेंगे कि उसके बाद उन एयर डिफेंस सिस्टम के थ्रू ही इन Bombers को ध्वस्त कर दिया जाएगा। और अगर किसी कंट्री के पास बहुत अच्छा एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है लेकिन उसका इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर अच्छा है, यानी कि उसके रडार्स वगैरह अच्छे हैं, तो भी इन Bombers को आसानी से मारा जा सकता है। अर्ली स्टेज में ही इनका रडार सिग्नेचर बहुत बड़ा होता है, तो आप बहुत दूर से ही इन्हें पकड़ सकते हो और अपने फाइटर जेट्स के थ्रू आप एयर टू एयर मिसाइल से भी इन्हें मार के गिरा सकते हो। तो इन्हें मार के गिरा पाना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। ये Bombers खुद का बचाव नहीं कर सकते हैं अच्छे से, तो इसलिए इनका उपयोग किसी भी ऐसी कंट्री के ऊपर नहीं किया जा सकता जिसके पास काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न एयर डिफेंस सिस्टम हो। और बात की जाए इंडिया की, तो इंडिया के ऊपर मैंने पहले ही बताया कि इंडिया ही नहीं India, China, Russia, France, UK, America, इस तरह की किसी भी कंट्रीज़ के ऊपर इस तरह के बॉम्बर से अटैक कर पाना फिलहाल के तौर पे इम्पॉसिबल है। तो ये तो बात हो गई कि बॉम्बर क्या होता है, कैसे काम करता है, इसका उपयोग कहाँ हो सकता है, कहाँ नहीं हो सकता है। अब बात कर लेते हैं कि भारत Bombers को क्यों यूज़ नहीं करता है। तो इसमें दोस्तों कई तरह की थियरीज हो सकती हैं इसके लिए। जैसा कि आपको पता है कि इंडिया हमेशा डिफेंसिव मोड में आज तक इंडिया ने युद्ध किया है, कभी ऑफेंसिव मोड में नहीं किया है। इसका मतलब ये कि भारत ने कभी युद्ध शुरू ही नहीं किया आज तक, भारत ने सिर्फ युद्ध खत्म किया है। तो उस केस में क्या होता है, अगर आपको किसी पे अटैक करने की लालसा ही नहीं है तो आप bomber aircraft क्यों रखोगे? आप सिर्फ अगर किसी आपके दुश्मन के पास बॉम्बर है तो आप सिर्फ उससे बचाव करने के लिए अपनी व्यवस्था कर लोगे, आप अपने एयर डिफेंस सिस्टम को अच्छा कर लोगे। आपको दुश्मन के सिविलियन टेरिटरी में अटैक करना नहीं है, भारत ऐसा देश नहीं है, तो इसलिए भारत ने इसकी कभी ज़रूरत ही नहीं महसूस की। साथ ही बात की जाए कि अगर ज़रूरत ना हो फिर भी हम चाहें कि अगर हम इसे रख लें, तो दोस्तों यहाँ तो भारत के बजट में आपको पता है इतनी बड़ी हमारी कंट्री और इतना ज़्यादा चीज़ों का यहाँ पे बजट इधर उधर चला जाता है कि हमारी बहुत ज़रूरत की चीज़ें ही कम हो जाती हैं। तो फिर हम इतने हैवी एक्सपेंसिव बॉम्बर को कहाँ से ऑपरेट करेंगे? क्योंकि इन Bombers की कॉस्ट पाँच पाँच गुना होती है किसी फाइटर जेट की तुलना में, वो भी राफेल जैसे महंगे फाइटर जेट की तुलना में। और फिर इनका मेंटेनेंस भी बहुत ज़्यादा महंगा होता है। और फिर कोई आप ऐसी चीज़ ले लो जिसका आप अपने दुश्मन के अगेंस्ट में यूज़ भी ना कर पाओ और आप करना भी नहीं चाहते हो, क्योंकि ये सिविलियन एरियाज़ के लिए स्पेशली होता है, तो फिर आपको ज़रूरत है ही नहीं इस चीज़ की। क्योंकि अगर सिर्फ आपको दुश्मन की आर्मी से लड़ना है तो उसके लिए इंडिया के पास sufficient number of fighter jets हैं जिनके थ्रू वो एनिमी के मिलिट्री बेसेस को आराम से उड़ा सकता है अपने फाइटर जेट्स में लगे हुए बॉम्ब से। तो उसके लिए भी भारत को ज़रूरत नहीं है Bombers की। तो ओवरऑल अगर आप देखते हो तो भारत को ज़रूरत ही नहीं है इन Bombers की, इसलिए भारत के पास बॉम्बर नहीं है। तो यहाँ हम अगर ये बात कर ले दोस्तों कि अगर बॉम्बर भारत के पास अभी नहीं है क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है, तो क्या अमेरिका या बाकी देश बेवकूफ़ हैं जो बॉम्बर बना रहे हैं या बॉम्बर रखे हुए हैं या भविष्य में इस पर भी काम कर रहे हैं, वो इसकी टेक्नोलॉजी को और अच्छा कर रहे हैं? तो ऐसा भी नहीं है दोस्तों। मैंने अभी तक जिन कन्वेंशनल Bombers की बात की है ये सारी उनकी कहानी थी, लेकिन मैं आपको अब अमेरिका के दो Bombers के बारे में बताता हूँ जिनके थ्रू अमेरिका अगर चाहे तो वो किसी भी देश पे अटैक कर सकता है, इवन रशिया, चाइना, भारत जैसे भी देश के ऊपर अटैक कर सकता है। उन दो अमेरिकन Bombers का नाम है दोस्तों बी टू, जो कि ऑलरेडी अमेरिका में ऑपरेशनल है, और दूसरा है बी ट्वेंटी वन रेडर। ये B twenty one raider bomber दोस्तों आप समझो अमेरिका का इतना सीक्रेट प्रोजेक्ट है, इतना सीक्रेट प्रोजेक्ट है कि ये वहां पे भी बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं पता है। जैसे भारत में आप काली वेपन को जानते हो, वैसे ही अमेरिका में बी ट्वेंटी वन रेडर इनका बॉम्बर है और ये काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट प्रोजेक्ट है। मैंने बी ट्वेंटी वन बॉम्बर और बी टू दोनों के ही ऊपर वीडियो बनाई हुई थी पहले, लिंक आई बटन पर मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं इसको डिटेल में।
तो दोस्तों अगर अमेरिका इतनी हाई एंड की टेक्नोलॉजी को आज भी बना रहा है Bombers को, तो इसका मतलब है इसका उपयोग अमेरिका कर सकता है, तभी वो इतने महंगे Bombers को बना रहा है। उसका रीज़न ये है दोस्तों, क्योंकि ये Bombers जो हैं ये नॉर्मल बॉम्बर नहीं है जैसे पहले बनते थे, ये अभी करंट की टेक्नोलॉजी के हिसाब से बने हुए Bombers हैं जो कि स्टेल्थ की टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं। और स्टेल्थ का आपको मतलब पता ही है कि स्टेल्थ का मतलब होता है कि दुश्मन के रडार से बचना। तो अगर कोई ऐसा एयरक्राफ्ट आपने बना लिया है जिसको दुश्मन के रडार ट्रैक ही नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर वहाँ के फाइटर जेट्स और वहाँ का एयर डिफेंस सिस्टम सब बेकार हो जाता है, तो वो बॉम्बर आसानी से अपना काम करके आ सकता है। तो इस तरह का बॉम्बर अभी तो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के पास है, रशिया इस पे काम कर रहा है और चाइना का कुछ पता नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है कि चाइना इस पे काम नहीं कर रहा होगा, चाइना भी मुझे लगता है इस पे काम कर ही रहा होगा। तो अगर कल को आज से 10 साल, 15 साल, 20 साल बाद अगर चाइना इस तरह का कोई बॉम्बर बना लेता है तो भारत को इस तरह के बॉम्बर की ज़रूरत हो जाएगी। हालांकि भारत के पास तब तक 10 से 15 साल, 20 साल बाद तो भारत के पास खुद का fifth generation fighter jet aircraft M का अवेलेबल हो जाएगा, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि उस समय भारत के पास कोई और ऑप्शन भी होना चाहिए। तो क्या उस समय भारत को ज़रूरत होगी किसी स्टेल्थ बॉम्बर की? तो इस पे मैं दोस्तों भारत के एक फ्यूचर प्रोजेक्ट के बारे में आपको बताना चाहता हूँ जिसका नाम है ऑरा, या आप इसे घातक भी कह सकते हो, और इसे डीआरडीओ बना रही है और इसकी फर्स्ट फ्लाइट 2024 से 2025 तक कंप्लीट होने की उम्मीद है। देखने में ये आपको अमेरिका के b21 raider की तरह लग सकता है, हालांकि इसकी कोई अभी क्लियर पिक्चर नहीं है कि इसका प्रोटोटाइप किस तरह होने वाला है, लेकिन 2024-25 में इसकी फर्स्ट फ्लाइट है और ये एक यू कैव होगा, यानी कि अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल होगा। ये अनमैन्ड होगा जैसे कि अमेरिका का b21 raider है, यानी कि उसे एक ड्रोन की तरह ऑपरेट किया जाएगा, और भारत भी जो ये बना रहा है यू कैव, ये भी एक स्टेल्थ एयरक्राफ्ट होगा। तो भारत दोस्तों इसके थ्रू किसी देश के जो स्टेल्थ बॉम्बर होंगे उनका जवाब क्या दे सकता है, क्योंकि भारत के इस ऑरा की कैपेबिलिटी कितनी होगी, ये कितने बॉम्ब्स को लेके उड़ सकता है, ये अभी क्लियर नहीं है। लेकिन हाँ, मुझे ये लगता है ये तो श्योर ही है लगभग कि इसकी कैपेबिलिटी एक बॉम्बर की तुलना में लगभग 5 गुना कम तो होगी ही, क्योंकि यहाँ पे आप एक ड्रोन बना रहे हो और अमेरिका एक प्रॉपर बॉम्बर बना रहा है जो कि स्टेल्थ बॉम्बर है, और भारत एक स्टेल्थ ड्रोन बना रहा है। तो क्या ये ड्रोन को हम अगर कल को चाइना डेवलप कर लेता है कोई स्टेल्थ बॉम्बर एयरक्राफ्ट, तो क्या हम इस ड्रोन के थ्रू उसे काउंटर कर सकते हैं? तो मेरी नज़र में ये मेरा पर्सनल व्यू है, हाँ बिल्कुल काउंटर कर सकते हैं, क्योंकि ये पर्सनली मेरा मानना है कि किसी भी बॉम्बर का इस्तेमाल किसी ऐसी कंट्री के खिलाफ नहीं किया जा सकता जो कंट्री न्यूक्लियर कैपेबल होगी, क्योंकि अगर एक बार आपने अपने बॉम्बर के थ्रू उस कंट्री का बहुत नुकसान कर भी दिया बहुत सारे बॉम्ब्स को गिरा के, तो कल को वो कंट्री सिर्फ एक बॉम्ब यानी कि किसी न्यूक्लियर बॉम्ब को गिरा के आपका भी उतना ही नुकसान कर सकती है जितना कि आपने वहां पे 50 या 100 बॉम्ब्स को गिरा के नुकसान किया हुआ है।
तो मेरे हिसाब से भारत क्योंकि एक न्यूक्लियर स्टेट है, हमारे पास न्यूक्लियर पावर है, तो कल को अगर हम ऑरा ही बना लेते हैं जो कि एक स्टेल्थ ड्रोन हो और उसके थ्रू अगर कोई एक न्यूक्लियर अटैक भी हो जाता है तो उसके बाद फिर आप मामला बराबर कर सकते हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी देश इस तरह की गलती नहीं करेगी। कोई भी देश जो न्यूक्लियर कैपेबल होगा उसके खिलाफ कोई भी कंट्री किसी बॉम्बर के थ्रू बहुत हैवी बम्बार्डिंग नहीं करेगी, क्योंकि अगर वो ऐसा करती है तो वो कंट्री फिर जवाब में न्यूक्लियर अटैक कर सकती है। तो यानी कि अगर आप ओवरऑल देखते हो दोस्तों, तो चाइना के पास जो करंट में बॉम्बर है हमें उससे भी डरने की ज़रूरत नहीं है, और अगर चाइना फ्यूचर में कोई स्टेल्थ बॉम्बर बना लेता है तो उससे भी मुझे नहीं लगता कि भारत को स्ट्रेटेजिक रूप से कोई डरने की ज़रूरत है, या फिर भारत को ये सोचते हुए कोई बॉम्बर बना लेना चाहिए कि भाई चाइना ने बना लिया तो फिर हम भी बना लें। हालांकि इसका एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट ज़रूर पड़ता है कि हाँ भाई हमारे पास भी बॉम्बर हैं, लेकिन ज़रूरत के हिसाब से मुझे नहीं लगता कि इसकी कोई खास ज़रूरत है। हमारा अगर ऑरा ही एक अच्छा स्टेल्थ ड्रोन बन गया तो उससे भी हमारा बहुत हद तक काम हो सकता है। बाकी आपका क्या कहना है दोस्तों इस विषय में, अपने सुझाव को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं मनीष मिलता हूं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय।